तैकी जोस्परी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन को प्रेस कीजिए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्ट कर दोस्तों टैकी जोस्परी व्युट्य चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आज की वीडियो लेका है हैं हम सबी के लिए कि क्या आपको फोन रूट करना चाहिए कर नहीं करना चाहिए तो यह वीडियो आप देखिए और आग एसी के बारे में आद डिटेल में बात करेंगे आप देख रहे हैं एक नया व्यूँ, तो चलिए नय व्यूँ के साथ इस वीडियो की शुरुवात करते हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो देखिए दोस्तो अगर हम रूट की बात करें तो रूट करना क्या होता है एक फोन को पहले तो हम यह समझते हैं फिर हम समझेंगे कि क्या इसे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए देखिए दोस्तो जहां तक हम फोन को रूट करने की बात करते हैं तो रूट का मतलब क्य ने आपको original software डाल के दिया है, उसे हम उसकी phone की ROM में से, जो कि उसकी internal storage होती है, उसमें से उसको निकाल के उसकी जगह कोई और software डाल दें, तो उसे हम root कहेंगे, जो आपके phone की system files है, उसके साथ छेड़ चाड़ करनी, सीधी बाशा में बताऊंगा, मैं आज आपको, क्योंकि अगर हम ज्यादा technical चले जाएं, तो आपको ज्यादा confused हो जाओगे, उसमें तो आपको समझ नहीं पाओगे, तो मैं बिलकुल देसी बाशा में समझाओंगा, ताकि आपको अच्छे से समझ लग सके, देखिए, जो आपका phone की, जो आपका manufacturer है, जैसे आप Xiaomi का phone जूज कर रह है, जैसे Android 7 है मान लीजिए, तो वो जो software डाला हुआ है, आप चाहते हैं कि मैंने latest software हमें चाहिए, जैसे आप चाहिए, कि मुझे Android 8 आ गया है, Android 9 आ गया है, मुझे वो चाहिए, तो एक तो वो होता है, उसके लिए क्या करते हैं लोग, उसकी एक ROM होती है, तो वो अलग से ROM हम अपने phone में डाल लेते हैं, वो भी routing के process से ही होता है, ठीक है, एक दूसरा method होता है दोस्तों, उसमें क्या होता है, उसमें कि आपके phone में जो software है, वो वही रहेगा, जैसे Android 7 है, तो software आपका वही रहेगा, पर उसमें क्या है, कुछ एक apps ऐसी होती है, जो हमें install करने हमारे phone में हो नहीं पाती, क्योंकि वो हमारे जो system का software है, हमारे phone का software है, वो उसे allow नहीं करता, तो उसके लिए हम जो है, रूट करते हैं, तो वो रूट की वज़ए से हम वो apps भी install कर सकते हैं, मान लिजए कई apps ऐसी होती है, जो हमारी country में available नहीं होती, या कोई और भी reason होते हैं, तो वो apps नहीं install हो पाती, और इसका opposite भी बिलकुल होता है, कुछ apps ऐसी होती है, जो uninstall भी नहीं होती, जैसे मान लिजए कि system की files होती है, जैसे मान लिजए MI का ही कोई software है, जैसे MI feedback है, जैसे इसी तरह का कोई और है, MI store है मान लिजए, वैसे MI में तो सभी apps uninstall हो जाती है, मैं एक example के लिए लेके जा रहा हूँ, ठीक है, तो वो ऐसी apps होती है, जो system की core apps होती है, वो uninstall नहीं होती, तो अगर आप ऐसी apps को भी uninstall करना चाते हो, तो वो भी आप easily कर सकते हो, आपके phone को root करके, ठीक है, तो ये काफी लोग अपने phone को आज कल root नहीं करते, उसका ही मैं reason जो manufacturer हैं, वो साल या दो साल तक ही, अपने phones को जो है, updates प्रोवाइड करते हैं, तो root का कुछ एक फाइदा ये भी हो सकता है, कि आप external ROMS जो है, वो अपने phone में डालके, अपने phone में latest software use कर सकते हो, ये कुछ एक अपके उसके फाइदे भी हैं, हम बोल सकते है, root के, पर अगर हम इसकी कमियां की बात करें दोस्तों, तो ये आपके phone को, जो है, कोई भी hacker जो है, उसे attack कर सकता है, क्योंकि आपको जो आप third party ROMS जो है, अपने phone में install करते हो, तो उसमें आपको जो कहा है, एक security नहीं मिलती, क्योंकि वो कोई भी उसे तोड़फोड कर सकता है, उसके साथ, मान लीजे, कोई third party ROMS बनाई किसी ने, और किसी और user ने उसके साथ होर changes कर दी, तो फिर आपने install कर ले, तो वो इतना secure system नहीं होता, क्योंकि वो जो है, महारा phone का manufacturer है, वो उसे बिल्कुल भी allow नहीं करता, कि आप इस तरह की apps को use करें, या अपने phone को root करें, तो इसलिए एक reason और भी सबसे बड़ा नक्सान ये भी है, कि आपका phone जो है, वो permanently brick भी हो सकता है, क्योंकि बहुत से ROMS ऐसी होती है, जब आप उसे install कर रहे होते हो, तो उस समय मान लीजे, आप से थोड़ी बहुत भी गलती हो गई, तो आपका phone temporarily या permanently भी बंद हो सकता है, brick हो सकता है, तो ये कुछ एक नक्सान है, पर अगर मैं मेरी बात करूँ, final conclusion मैं अपनी बात बताता हूँ, मेरे हिसाफ से आप लोगों का अपना phone बिलकुल भी route नहीं करना चाहिए, क्योंकि आज कल दोस्तों जो हमारे phone के manufacturer है, वो already पहले ही हमें इतने अच्छे features डाल के देते हैं हमार साल बाद अपना phone change कर ही लेते हैं, तो इस वज़ा से अगर आप आज के time में phone लोगें, तो उसमें सारे latest feature होंगे ही, उसके लिए आपको route करने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है, तो ये मेरे कुछ एक बाते थी जो मैं आपको बताना चाहता था, phone को route करने के लिए, तो मेरे से phone बिलकुल भी route नहीं करना चाहिए, उसमें बहुत से आपको जो है, नुकसान हो सकते हैं, और अगर आप इतने tech की person नहीं हो, तो आप definitely अपने phone को खराब भी कर सकते हो route के चकर में, और route से मिलता कहा है, अगर आप एक दो feature यूज़ कर भी लोगे, तो उसका आपको इतन नहीं है, वो एक security का patch लगा के देती है, कि मतलब आपका phone पूरे एच्छी तरह से secure है, ठीक है, कई phones में update नहीं बंद हो जाती है, अगर आप route कर लेते हो, तो यह कुछ एक बाते हैं, जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए, अगर आप phone route करना चाहते हो, मेरे हैसास से बिलक अच्छी लेगी काफी आपको information भी मिली होगी, और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ब्लीज जरूर सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और वीडियो को शेर जरूर कीजिए अपने सभी दो अच्छी आपकी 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